मस्जिद के उपर और 6 डिसंबर कंटिन्यू हो रहा है और वहां पर शिंडे और फटनविस की बीजेपी की सरकार है और उस सरकार की वजे से ये सब हमले मस्जिदों पर किये जा रहे हैं मस्जिद के अंदर खुसकर खुरान शरीफ की बेहरमती की गई मस्जिद के अंदर डिसिक्रेशन किया गया मस्जिद के अंदर जलाया गए जानिमाजों को जो वहाँ पर मुसल्मानों के घर थे घरों में गुसकर उनके जिवरात और पैसों को लूटा गया और अब पॉलिस तमाशा ही बनी देख बैठी देवे तो ये पूरा एंकरेज्मेंट दिया जा रहा है एक खिसम से इंडिरेक्ली और डिरेक्ली बोलिए महां की बीजेपी और शिंडे सरकार की तरफ से इसलिए इन तमाम लोगों की हिम्मतें बुलंद हो रही हैं आप बताई ही बनना चाहर हो और मस्जिद के अनरे घुसके आप खुराण शरीप को जला रहे हैं कौन सा विश्वा गुरू कौन से ये बातें कर रहे हैं डेलिबरेट टार्गेटिंग है मुसल्मानों के और इस प्लेस की इसको इस बात को साबित करता है केस्बुक करें कितनों करें आ हर वक्त यहां पर पिछले आठ मैंने से उठा के देख लो महराश्टा में मस्जिदों को टार्गेट किया जा रहा है और वहां की सरकार कुछ नहीं कर रहे हैं खामुश नमाश है बने बैटी भी है तो इसलिए मैंने कल ये बात कही है कि अब आने वाले विदान सभा के तो यह यह रेवडी नहीं है यह कमनलिजम नहीं है कि अन्य ने सुनिये आप यह तो महराश्टा की सरकार भी कर रही दिली की सरकार भी सब कर रही है यह क्या है पिर यह और आप उसमें क्या कर रहे है एक दरगा एक मस्जिद अरे यह क्या है भाई है आप वन साइड़ फैसे ले रहे हैं आप तो समीधान पर होते लिए ना तो आपको सबको राबर बराबर ट्रीट करना है आप एक रिलिजन के कैसा हो सकते वहां की सरकार सवाल यह है कि मैजरिटी माइनोरिटी के आप बात करते हैं आप लोग क्या करते हैं आपकी हर टीवी चैनल पर आप लोग शुरू करते हैं रेडिकलिजम हो रहा है एपीजमेंट हो रहा है हम इसको दबा देंगे अब तक एक ते गुल्डों से घर तोड़ दी जाते अब तक